नमस्कार, आप देख रहे हैं RASHTRA KHABAR और मैं हूं आपके साथ सोनू पांडे। सर्दी के मौसम में चुनावी सरगर्मियां तेज हो गई हैं। RASHTRA KHABAR की टीम ने ग्राम पंचायत पहुंचकर सरपंच पद उम्मीदवारों से इस बार के चुनावी मुद्दों को लेकर बात की और जानना चाहा कि आखिर वो कौन से मुद्दे हैं जिन पर सरपंच उम्मीदवारों का मुख्य रूप से फोकस रहने वाला है।
नमस्कार, RASHTRA KHABAR में आप सबका स्वागत है। सर्दी के मौसम में चुनावी सरगर्मियां हुई तेज। गांव की सरकार में आप सबका स्वागत है। आज हमारी टीम ग्राम पंचायत पांचे का तला पहुंची है। आज हमारे साथ इसी कड़ी के साथ जुड़े हैं फैज मोहम्मद जी। क्या चुनावी वादे होंगे, किन मुद्दों को लेकर चुनाव मैदान में उतरे हैं, जानते हैं इनकी जुबानी। सबसे पहले फैज मोहम्मद जी, चैनल में स्वागत है।
नमस्कार।
सरपंच साहब ही कह सकता हूं क्योंकि उम्मीदवार हैं आप।
जी जी।
किन मुद्दों को लेकर चुनाव मैदान में उतर रहे हैं आप?
मैं तो एक ही मुद्दा है मेरा तो हमारे जो गांव वाले हैं उनका काम करना, बस पहला मुद्दा तो मेरा यही है।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल
हमारे गांव के लोग अनपढ़ लोग हैं, ठीक है, उनका पूरों का मेरे को काम करना। पहले भी मैं कर रहा हूँ, अभी मैं कोई सरपंच नहीं हूँ, ठीक है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
बैंक में भी उनका लोगों का हेल्प करता हूँ, तहसील में हेल्प करता हूँ, थाना है जो भी है, पुलिस थाना है, जहाँ भी जाना है, आना है, उठना है, बैठना है, लाइट वाला है और भी जितने भी है गांव वालों के पास एक एक जाके आप पूछ सकते हो कि भाई फैज मोहम्मद आपका हेल्प करता है या नहीं करता है।
बिल्कुल बिल्कुल। फैज मोहम्मद जी, बात करें गांव की मुख्य समस्या, मुख्य समस्याएं कौन कौन सी है जिनका अभी तक समाधान नहीं हुआ?
मुख्य समस्या ये है हमारे गांव की, जो हमारे यहाँ गांव में दूर दराज ढाणियों में लोग बैठे हैं, उनके पास में पहला नंबर तो लाइट नहीं है, ठीक है, दूसरा नंबर शौचालय नहीं है, ठीक है, तीसरा नंबर जो हमारे यहाँ राशन की दुकानें हैं वो यहाँ गांव में है नहीं, वो है नाचना में।
बिल्कुल। हम्म हम्म बिल्कुल। हम्म मुख्यालय पर
मुख्यालय यहाँ हमारा मुख्यालय यहाँ ग्राम पंचायत पांचे का तड़ा है, और ये वो जो दुकानें हैं वो वहाँ लगा के बैठे हैं नाचना में, ठीक है।
बिल्कुल। हम्म
तो हमारे लोग यहाँ से जाते हैं, साधन उनके पास में है नहीं, वहाँ जाना आना, लाइनों में लगना, काम कराना। वो हमारा उद्देश्य यही है कि हमारे पास में कुछ पद होगा या मतलब किसी तरीके से हम उनको ला के यहाँ बैठाएंगे तो गांव वाले गांव के अंदर आके यहाँ अपनी समस्या सुना सकते हैं, काम कर सकते हैं।
हम्म
उसके बाद में जो ग्राम पंचायत है, ग्राम पंचायत में पाँच साल के अंदर एक भी मीटिंग नहीं हुई, एक भी मीटिंग नहीं हुई।
बिल्कुल।
जो ग्राम पंचायत में मीटिंगें होती है वो वहीं वहीं घर घर पे बैठ के रजिस्टर तैयार किए जाते हैं। तैयार करके किसका क्या करना है, किसका क्या करना है, गांव वालों को पता ही नहीं।
ये मानकर चलें ग्राम पंचायत का लेखा जोखा जनता के बीच में नहीं रखा जाता।
बस यही बात है, लेखा जोखा रखा नहीं जाता है। गांव वाले हैं उनसे आप ये भी पूछ सकते हैं, किसी का काम है तो मतलब काम होता नहीं है टाइम पे।
बिल्कुल।
जैसे ग्राम सौ गया तो ग्राम सौ गया मिलता है नहीं, वो बैठता है जैसलमेर।
बिल्कुल। हम्म।
और जो ग्राम पंचायत का सरपंच होता है वो भी अपने इधर उधर रहता रहता है। तो अगर यहाँ गांव का सरपंच हो, गांव की जो समस्या है वो सुने, किसी का मृत्यु प्रमाण पत्र बनाना हो, मतलब कुछ भी है, जैसे किसी का वारिस प्रमाण पत्र बनाना हो, कुछ भी करना हो तो यहाँ कुछ नहीं, इनको उधर जाना, इधर जाना, वहाँ जाना, बसों में ठोकरें खाना, इधर घूमना उधर घूमना, यही चलता रहता है।
बिल्कुल। फैज मोहम्मद जी, शिक्षा पे बात करना चाहूँगा। कहते हैं शिक्षा का ज्ञान सबसे बड़ा ज्ञान माना गया है, ग्रंथों में कुरानों में भी लिखा हुआ है। शिक्षा के प्रति ग्राम पंचायत का स्तर क्या है और आपके क्या प्रयास रहेंगे शिक्षा के लिए?
शिक्षा ऐसा है कि हमारे यहाँ गांव में बारहवीं तक की स्कूल है और ढाणियों में मतलब एक दो जगह हमारी स्कूल है, वो स्कूल बंद पड़ी है, मास्टर टाइम पे आते नहीं है।
बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म।
जो मैं यही कह रहा हूँ, मेरा उद्देश्य यही है, अगर मैं सरपंच बनता हूँ तो मेरा पहला नंबर शिक्षा पे रहेगा।
हम्म। बिल्कुल।
जो छोटे बच्चे हैं, मतलब ढाणियों में इधर उधर लोग बैठे हैं, तो उनके बच्चे लाना है, ले जाना है, उनको मतलब हर तरीके से शिक्षा से जोड़ना है, ठीक है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो यहाँ जब सरपंच ढंग का नहीं होगा जब तक मास्टर वगैरह कोई काम नहीं करेंगे, ठीक है।
कोई काम नहीं करे।
मेरा यही उद्देश्य है और मेरा ये कहना है कि अगर जाए सरपंच जाए वहाँ स्कूलों में, वहाँ जाके और पूछें कि भाई आपको पढ़ाई होती है या नहीं होती है, गुगरी मिलती है या नहीं मिलती है, बच्चों से पूछें, गांव के जो लोग हैं वो हमारे मतलब एक परिवार के लोग हैं, उनसे जाके ये पूछें कि भाई आप अपने बच्चे भेजें वहाँ पे, टाइम से लिए भेजें, टाइम पे करें।
बिल्कुल। अच्छा। परिवार। सही बात।
उसके बाद में सरपंच ये कर सकता है, गाड़ी की वो कोई व्यवस्था है, बस दूर दराज की ढाणियाँ होती, गाड़ी की भी व्यवस्था कर सकता है सरपंच अपने ऊपर, ठीक है।
बिल्कुल बिल्कुल। सक्षम है, बिल्कुल कर सकते।
सक्षम अगर सरपंच होता है ना तो वो अपनी गाड़ी की व्यवस्था भी कर सकता है, हर तरीके का काम कर सकता है।
बिल्कुल।
तो ये चीज़ें मतलब आज जैसे लाइट लगानी है हमें, जैसे लाइट लगानी तो लाइट के खंभे वहाँ पड़े हैं नाचना में, वहाँ से जैसे मतलब ठेकेदार है, अयन है, जयन है, एक्शन है, वो कहते हैं आप यहाँ से लाइट ले जाओ वहाँ पे, क्यों हम क्यों ले जाएं लाइट?
हाँ। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
ठेकेदार को जब ठेका दिया गया है तो लाइट ठेकेदार वहाँ आके लगाएगा।
हम्म।
हमारे ट्रैक्टर जाते हैं वहाँ पे, टोलियाँ जाती है वहाँ, उनसे मतलब उनको पैसे दे के लाइट के थंबे डला जाते हैं, डला के फिर वहाँ जाके लगाए जाते हैं। तो ये मतलब सरपंच नहीं है गांव का, मौजूद आदमी है गांव के, वो मतलब इसके ऊपर ध्यान नहीं दे रहे। नहीं ध्यान देने का कारण ये है कि जो मतलब जब तक जागरूक नहीं आएगी ना लोगों में और सरपंच ढंग का नहीं होगा, जब तक ये मामला यूं ही चलेगा।
बिल्कुल। फैज मोहम्मद जी, पीने की पानी की बात करें, कहते हैं जल है तो जीवन है।
पेयजल की कोई समस्या ग्राम पंचायत में समाधान के लिए आपके क्या प्रयास रहेंगे?
मेरा प्रयास ये रहेगा कि गांव के जो लोग हैं, जो हमारे गांव में बैठे हैं, उनके लिए पानी की व्यवस्था है ही नहीं। पहला नंबर तो है ही नहीं। आप यहाँ टंकी में जा, जेएलआर की टंकी बनी हुई, उसमें आप देख सकते हो, पीछे हमारे डिग्गियाँ बनी हुई बड़ी बड़ी, उसको आप जाके देखिए थोड़ा। जब गर्मी का टाइम आता है, जब पशु धन मरते हैं, ये आपको ही पता है पशु भी मरता है, तो कुत्ते हैं वो वहाँ से वो पशु धन को खा के और गर्मी के टाइम में उस डिग्गियों के अंदर बैठते हैं और हम पानी पीते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। ओहो।
ये हमारी स्थिति है। जब सरपंच अगर होता है उसमें मतलब चार दीवारी बना सकता है, ठीक है, और जो मतलब फेंसिंग है ना, फेंसिंग भी लगा सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल। हकीकत।
मतलब ये गांव का खुद का काम है, कोई आप मेरा खुद का काम नहीं है, ये गांव के लोगों सार्वजनिक काम है, ये एक सार्वजनिक काम है।
क्यों? बिल्कुल सार्वजनिक सार्वजनिक काम बिल्कुल। सही बात है।
और पानी की यहाँ जेएलआर बनी हुई है, उसको आप जाके देख लीजिए, उसमें टूटी नहीं लगी हुई पानी पीने के लिए।
बताओ।
अगर कोई रास्ते बहता आदमी आता है तो घर में जाके पानी पी सकता है, टूटी में पानी नहीं पी सकता है, ठीक है।
फैज मोहम्मद जी ये मान के चलें विकास हुआ है सिर्फ कागजों कागजों में और धरातल पे कुछ भी नहीं दिखा।
कोई धरातल पे विकास है नहीं। और यहाँ मतलब जो पशु है, हमारे जो गाय हैं वगैरह हैं, उनकी खेड़ियाँ बनी हुई पानी पीने के लिए। आप अभी यहाँ आए हुए हैं, उस खेड़ियों को आप जाके देखिए, आज उनको 20-20 30-30 साल हो गए बनी हुई, वो टूट चुकी है।
बिल्कुल।
अगर सरपंच चाहे तो उसका रेता भी निकाल सकता है, ठीक है, और उसको सही कर सकता है।
सही बात।
गाय अपन मतलब यहाँ माता बोलते हैं गाय को, ठीक है। तो अगर मैं यही कह रहा हूँ, अपना अगर काम ये है कि गाय है वगैरह है, पशु है, धन है, भेड़ है, बकरी है, पानी तो अपन को ही मिलता है ना, अपन पीते हैं ना पानी, तो टाइम पे अपन को ही पानी पीना पड़ता है।
बिल्कुल।
तो मैं यही कह रहा हूँ, जब तक विकास नहीं होगा, आज की तारीख में गांव में नील विकास है, नील है।
जी
क्यों नील है? क्योंकि जो छोटे लोग हैं, मतलब जो अभी लड़के पढ़े हैं, ठीक है, उनके दिमाग में तो ये चाहिए कि भाई पढ़ा लिखा आदमी होना चाहिए, ठीक है, उनके दिमाग में ये है कि पढ़ा लिखा आदमी होना चाहिए और हम उनके साथ रहेंगे, साथ रह के उसको आगे बढ़ाएंगे।
हम्म। बिल्कुल होना चाहिए। बिल्कुल सही।
और पहले जो बूढ़े लोग हैं उनके दिमाग में ये आ रहा है कि भाई हमारा कोई बूढ़ा ही आदमी हो तो मतलब अनपढ़ हो, ये इस, इस स्थिति में अभी मामला जो है वो बूढ़े लोगों के बीच में चल रहा है।
बिल्कुल। चलो।
अभी अगर जनता है, पब्लिक है, अभी इनमें जागरूकता आ गई, ये ये सोच रहे हैं कि हमारा विकास होना चाहिए। और जो लोग पढ़े लिखे जितने भी लड़के हैं उनके दिमाग में, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मैं फैज मोहम्मद, मैं मतलब मेरे को आप जिता दो, मैं इसमें कोई मतलब नहीं, मैं ये कह रहा हूँ ऐसे आदमी को आगे लाओ जो लोगों का हर तरीके से काम करे हैं।
बिल्कुल।
जैसे तहसील में आज अलॉटमेंट होने वाले हैं, आने वाले टाइम में अलॉटमेंट होने वाले, तो उसमें मतलब लोगों को पैसे क्यों दे वहाँ पे?
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल।
अगर सरपंच अगर मतलब एक तरीका जो आप अपन अपन देख सकते हैं, जो सरपंच अगर सही हो तो वहाँ पैसे नहीं लगेंगे, ठीक है।
सही बात।
आज मतलब तहसील वाले कहते हैं कि भाई पाँच पाँच सौ रुपये दो हमें, ठीक है, हम ये करेंगे वो करेंगे, हज़ार रुपये दो, पंद्रह सौ दो, दो हज़ार दो, तीन, उसका मतलब क्या रहा?
हम्म।
अगर सरपंच होगा ना दबंग तो वो पैसे नहीं लगेंगे।
नहीं।
क्यों नहीं लगेंगे? कि भाई किसी का काम होगा तो आदमी सरपंच जाके करा सकता है। सरपंच एक इतना पावर रखता है कि यहाँ हेडक्वार्टर पे हर काम करा सकता है।
काम करवा सकता है, बिल्कुल सर।
सरपंच के पास में एक इतना पावर है, ठीक है।
बिल्कुल।
तहसीलदार जी के पास जाके बैठे, तहसीलदार जी से हम निवेदन करें कि हमारे एक कैंप रखो, या भाई डीसी साहब के पास जाके बैठे उनको भी बोलें कि हमारा कैंप रखो, ठीक है।
सही। सही है।
कोई अलॉटमेंट है और है, कोई काम है, सब तरीके का काम ऐसा होना चाहिए। जब तक मैं ये कह रहा हूँ सरपंच पढ़ा लिखा नहीं होगा और लोगों के बीच में मतलब जागरूकता नहीं आएगी, जब तक ये मामला ऐसे ही चलेगा।
अब मैं युवाओं पे बात पूछना चाहूँगा फैज मोहम्मद जी, युवा वर्ग है या युवा वर्ग होंगे, उनको रोजगार के लिए कहाँ जाना पड़ रहा है?
उनको रोजगार के लिए दर दर ठोकरें खानी पड़ रही है, जर कोई उनका साधन नहीं है।
कोई साधन नहीं।
यहाँ पढ़ाई बारहवीं तक होती है, उसके बाद में वो बेचारे अलग चले जाते हैं आगे। कोई नाचना जाता है, कोई जैसलमेर जाता है, कोई जयपुर जाता है, कोई कहाँ पढ़ रहा है, कोई कहाँ पढ़ रहा है। उनके जो माँ बाप है वो यहाँ हमारे लोग यहाँ खेती पे निर्भर है सब, ठीक है।
खेती भी नहीं।
और हमारे पास में कोई साधन नहीं, कोई तरीके का साधन नहीं है हमारे पास में, खेती पे ही निर्भर है हम, ठीक है।
बिल्कुल।
खेती के जो पैसे आते हैं, बाल बच्चे भी हैं उनके, वो भी पालते हैं। तो आगे मतलब जो बच्चा पढ़ता है ना, उसके खाते में पैसे भी डालने पड़ते हैं, आगे पैसे लगते हैं।
बिल्कुल पैसे लग
हर तरीके हम, मैं ये कह रहा हूँ, अगर सरपंच ढंग का हो, हर तरीके की व्यवस्था कर सकता है वो आदमी, ठीक है।
कर सकता है। फैज मोहम्मद जी, आज नया वर्ष है, आप अपनी जनता, ग्राम पंचायत और देशवासियों को चैनल के माध्यम से क्या अपील करना चाहेंगे?
मैं तो यही अपील करना चाहता हूँ, 2020 है, एक तारीख पहला महीना 2020 है, नया वर्ष है। मैं सबको शुभकामनाएं देना देना चाहता हूँ। जो देश है, मेरा गांव है, मेरी जनता है, मैं इनको यही कहना चाहता हूँ 2020 है, इसमें आप बढ़िया सरपंच लेके आओ, जो मतलब इतना काम करे लोगों का, जो लोग ये सोचते रह जाएं कि हमारा काम पहली बार ज़िंदगी में पहली बार काम हुआ है। अगर वोट मांगने के लिए दोबारा कोई सरपंच जाए दोबारा, तो वो यही कहे कि हमने तो वोट फलाने आदमी को दे दिए पाँच साल पहले, ठीक है, हमने जो वोट थे वो दे दिए, और अभी जो है हमारा धरातल पे धरातल पे काम होगा तो जनता अपने आप जुड़ जाएगी, धरातल पे काम नहीं होगा तो जनता नहीं जुड़ेगी।
बिल्कुल। जुड़ जाए।
ये भला चाहे फैज मोहम्मद हो, चाहे दूसरा हो, चाहे तीसरा हो, मैं तो यही कह रहा हूँ।
बिल्कुल।
और जनता से ये अपील करना चाहता हूँ, मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि मैंने इतने काम किए लोगों के, इतने काम किए हैं, ठीक है, वो लोगों को पता है या मेरे को पता है, मैंने धरातल पे काम किए, ना कि मैं सरपंच हूँ, ना कोई उम्मीदवार हूँ, पहले ना मैं उम्मीदवार था, ना मेरा कोई मतलब था, ठीक है, और मेरे को मतलब किसी ने उकसा के और ये काम करवाया है, तो अभी ऐसा है तो सरपंच जनता बनाएगी, मेरे हाथ में तो कुछ है नहीं, जनता सरपंच बनाएगी। जनता को मैं आपके चैनल से यही कहना चाहता हूँ, हाथ जोड़ के विनती करता हूँ कि अगर एक बार मेरे को आप मौका दे दीजिए तो आप ये सोचोगे कि भाई ऐसा सरपंच आएगा ही नहीं कभी।
बिल्कुल।
मेरा तो यही मानना है। और और आगे जनता की राय है, जनता जाने, जनता का काम जाने, उनके हाथ में है क्या करना है, क्या नहीं करना है, किसको लाना है, किसको नहीं लाना है, जनता जाने, जनता का काम जाने।
धन्यवाद फैज मोहम्मद जी। ये थे ग्राम पंचायत पांचे का तला के उम्मीदवार फैज मोहम्मद जी। इन्होंने बताया जनता जिसे भी चुने, अच्छा पढ़ा लिखा सभी आदमी को चुने जो कि जनता के विकास कार्य करवा सके। इसी कड़ी के साथ हम फिर मिलेंगे किसी और ग्राम पंचायत में किसी और सदस्य के साथ। देखते रहे RASHTRA KHABAR। मैं शंकर बंसारी, मेरे शोगी मनोज यादव।